बिहार हो या मुंबई इनका दिवाना हिंदुस्तान है अदा है इनकी कातिल काम ही पहचान है निकू को हो या तुम को हो लुलिया सब इनही का तो नाम है नमस्कार दफुल वॉल्यूम में आपका स्वागत है मैं हूँ विवेक हमेशा कुछ अलग करने की सोच रखने वाले निधी जा भोजपूरी फिल्म जगत में खुद के लिए एक अलग मुकाम रखती है 18 अक्टूबर 1988 को बिहार के नवादा जिले में जन्मी निधी जा भोजपूरी फिल्म जगत में लुलिया के नाम से फेमस है ये नाम उनको अपने गाने से मिला लुलिया माँगे ले लुलिया का माँगे ले अब तो निधी जा अपने निक नेम निक्कू की जगर लुलिया को ही मानने लगी है वैसे इनका कहना है कि दर्शक प्यार से जो इने नाम दे वो इनके लिए आशिरवाद है मुंबई में पली बड़ी निधी जा के पिता रंजीत जा एक असिस्टेंट डिरेक्टर है फिर भी निधी जा का सपना था कि वो डॉक्टर बनी वो कहते हैं ना कि किसमत में जो हो वो मिल ही जाता है एक दिन निधी जा अपने पिता के साथ तारक महता का उल्टा चश्मा की शूटिंग देखने पहुंची और वहाँ डिरेक्टर ने उनके बड़े बालो को देखकर हैर ओयल के एड में काम करने का उफर दे दिया इस एड में ही निधी जा ने पहली बार कैमरा को फेस किया फिर क्या था उनके एक्टिंग की करियर की गाड़ी दोड़ पड़ी और निधी जा को बालिका वदू में काम करने का मौका मिला निधी की मेहनत और उनकी काबलियत ने उनके पीछे मुड़कर देखने का मौका नहीं दिया सपने सुहाने लड़कपन के, कुल दीपक, तारक महता का उल्टा चश्मा, क्राइम पेट्रॉल, अदालत जैसे कई सीरिल्स में उनके काम करने का मौका मिला लेकिन अभी भी निधी जा की चा कुछ अलग करने की थी और आगे बढ़ने की थी चा ने निधी जा को भोजपूरी इंडेस्टरी की तरफ ले आये निधी जा की पहली फिल्म, भोजपूरी सूपरस्टर पवन सिंग के साथ आई इस फिल्म को लेकर निधी जा बताती है कि जब मुझे इस फिल्म का उफर आया तो मैं भाशा को लेकर थोड़ी कन्फ्यूज थी क्योंकि मैं बिहार से हूँ लेकिन मुझे भोजपुरी बिलकुल नहीं आती लेकिन एक कलाकार को हमेशा नई चैलेंजिस का सामना करना ही पड़ता है और इसमें भोजपुरी फिल्म जगत के सभी ने बहुत सहयोग किया निधी जा का मानना है कि जितना रिस्पेक्ट भोजपुरी जगत में उन्हें मिला और कहीं नहीं निधी जा ने ट्रक ड्राइवर 2, सत्या, कसम पैदा करने वाले की, क्रैक फाइडर, गैंग्स्टर दुलनिया जैसी कई सूपर हिट फिल्मों में अभिने किया गैंग्स्टर दुलनिया में उनको नेगटीव रोल के लिए उनको बहुत प्रसंसा मिली निधी जा को भोच्पुरी फिल्म जगत में सबसे अधा प्रसित उनके गाने बरफ के पानी और लुलिया का मांगेलू से मिली अब बात करते हैं निधी जा के परिवार के बारे में निधी जा के दो भाई हैं निरज जा और तुशार जा और उनकी मा हाउस वाइफ हैं निधी जा अब तक दो बार भोच्पुरी की मोस्ट पॉपुलर एक्ट्रस आवार्ड अपने नाम कर चुकी है निधी जा को डाउंस और क्रिकेट बेहग पसंद है वो कहती हैं मैं एक आम लड़की हूँ मेरी भी खौईशे और सपने भी आम ही है बस मुझे अपने काम और मेहनत पे पूरा भरुसा है बाकी खबरों के लिए देखते रिये दफुल वॉल्यूम और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले